राधे राधे मेरे प्यारे भाइयों, बहनों, माताओं व बंधुओं, Sanskar Ki Baatein channel में आपका स्वागत है। बंधुओं, हनुमान जयंती आ रही है। हनुमान जयंती 2021 में 27 अप्रैल मंगलवार की है। बंधुओं, मंगलवार की हनुमान जयंती होने के कारण हनुमान जयंती एक बहुत ही अच्छे योग में आई है, क्योंकि हनुमान जयंती मंगलवार की है। हनुमान जयंती और मंगलवार का दिन बहुत ही विशेष संयोग में बन रही है। बंधुओं, यदि हनुमान जयंती के दिन आप इन सरल से उपायों को कर लेते हैं तो आप पर हनुमान जी की अपार कृपा होगी। हनुमान जी आपकी हर मनोकामना शीघ्र पूरी करेंगे। बंधुओं, यदि आपने हमारे चैनल को अब तक सब्सक्राइब नहीं किया तो जरूर करें और बेल आइकन दबाना ना भूलें, ताकि आपको हमारी आने वाली सभी वीडियोस की जानकारी सबसे पहले हो सके। बंधुओं, वीडियो को पूरी सुने। सुनने के बाद कमेंट बॉक्स में जय हनुमान जरूर लिखें। बोलो पवन पुत्र हनुमान की जय हो। बंधुओं, हनुमान जयंती चैत्र महीने की पूर्णिमा के दिन मनाई जाती है। इस दिन हनुमान जी का जन्म हुआ। बंधुओं, यदि आप कठिन मंत्रों या जटिल प्रयोगों को नहीं कर सकते तो मैं आपके लिए सबसे सरल उपाय लेकर आई हूँ, जिन्हें करने से हनुमान जी शीघ्र प्रसन्न होंगे और आपकी हर मनोकामना शीघ्र पूरी करेंगे। बंधुओं, हनुमान जयंती के दिन हनुमान जी के मंदिर जाएं और हनुमान जी का कोई भी सरल मंत्र या हनुमान चालीसा को 11 बार करें और फिर उसके बाद हनुमान जी को बूंदी का भोग लगाएं। हनुमान जी के सामने दो लाल पुष्प अर्पित करें। देखना किस प्रकार हनुमान जी आपकी मनोकामना को शीघ्र पूरी करते हैं। बंधुओं, हनुमान जयंती के दिन हनुमान जी पर गुलाब के फूलों की माला चढ़ाएं। हनुमान जी को खुश करने का यह सबसे सरल उपाय है। बंधुओं, हनुमान जयंती के दिन हनुमान जी की मूर्ति पर सिंदूर और चांदी का वर्क चढ़ाएं। हनुमान जयंती के दिन शाम के समय दक्षिण मुखी हनुमान मूर्ति के सामने शुद्ध होकर हनुमान जी के चमत्कारी मंत्रों का जाप करें, जो कि बहुत ही फलदायी होते हैं।
हनुमान जी को अपनी मनोकामना की पूर्ति के लिए पान का बीड़ा जरूर चढ़ाएं और साथ ही हनुमान जी को प्रसन्न करने के लिए इमरती का भोग भी लगाएं। ऐसा करने से संकट मोचन हनुमान जी अत्यंत प्रसन्न होते हैं और अपने भक्तों की हर मनोकामना पूरी करते हैं। बंधुओं, हनुमान जी का ये मंत्र बहुत ही चमत्कारी है। यदि आप हनुमान जी के इस मंत्र को हनुमान जयंती के दिन हनुमान जी के समक्ष एक सरसों के तेल का दीपक जलाकर उसमें दो लौंग डालकर जपते हैं तो आपकी हर मनोकामना तो पूरी होगी ही, आपके शत्रुओं का भी संहार होगा। पूर्व कपि मुखाए पंचमुख हनुमते टम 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 सकल शत्रु संहारनाय स्वाहा। बंधुओं, इस मंत्र को आप 108 बार अवश्य जपें। यदि आप ऐसा करेंगे तो शीघ्र आपके शत्रुओं का संहार होगा। बंधुओं, यदि आप पैसों की तंगी से जूझ रहे हैं तो हनुमान जयंती के दिन पीपल के 11 पत्ते पर श्री राम का नाम लिखकर हनुमान जी को पहनाएं। पीपल के 11 पत्तों पर श्री राम का नाम लिखकर उसे मोली के धागे में पिरोकर हनुमान जी के गले में पहनाएं। ऐसा करने से आपके पैसों की तंगी खत्म हो जाएगी। बंधुओं, हनुमान जी को हनुमान जयंती के दिन विशेष पान का बीड़ा चढ़ाएं। इसमें सभी मुलायम चीजें डलवाएं, जैसे खोपरा बूरा, गुलकंद, बादाम, कतरी आदि। बंधुओं, यदि हनुमान जी को मंगलवार या हनुमान जयंती के दिन पान का बीड़ा चढ़ाएंगे तो हर तरह के कर्जे से आप मुक्त हो जाएंगे। बंधुओं, यदि आपको हमारी वीडियो पसंद आए तो इसे लाइक करें और शेयर भी जरूर करें। धन्यवाद।